राधे राधे आप सभी को। तो आज ये वीडियो मैं थोड़ा लंबा लेकर आई हूँ। मैं कुछ बातें बताने वाली हूँ जो कि अक्सर हमारी साड़ी पहनने में हमें प्रॉब्लम क्रिएट करती है। अगर आपको भी बहुत सी चीज़ें हैं जो कि प्रॉब्लम करती है तो हो सकता है कि उन्हीं प्रॉब्लम का सॉल्यूशन मेरे इस वीडियो में आपको मिल जाए। तो ये वीडियो आप स्किप मत करना, आपको बहुत हेल्प होने वाली है। मैं सारी चीज़ें आज डिस्कस करने वाली हूँ कि किस तरह हम एक परफेक्ट साड़ी पहन सकते हैं या क्यों हम एक परफेक्ट साड़ी नहीं पहन पा रहे हैं। तो अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कर दीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। और पुराने हैं तो आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। आप लोगों की वजह से मेरी यूट्यूब चैनल ही <laughs> चैनल दिन पर दिन बढ़ता जा रहा है। सबसे पहली बात होती है कि पेटीकोट में साड़ी का फर्स्ट राउंड टक करना। अब यहाँ पर मैंने बिना मैचिंग का पेटीकोट पहना है क्योंकि साड़ी डार्क कलर की, डार्क कलर की साड़ी होने का यही फ़ायदा है, कोई से भी कलर का पहन सकते हैं। बट ये जो कॉर्नर में टक करे जा रही हूँ ना, आप ध्यान से देखिए, मैं इसे इस कोने को थोड़ा ऊपर करके टक कर रही हूँ क्योंकि ये कोना ऐसा होता है जो अक्सर धीरे धीरे लूज़ हो जाता है और फिर पैर के नीचे आ जाता है। तो उसे थोड़ा आप ऊपर ही रखें और थोड़ा थोड़ा पार्ट करके उसको आप टक करते रहें। जैसा कि आपने वीडियो में पहले देखा है, साड़ी की जो चौड़ाई है वो बहुत ज़्यादा है, तो थोड़ा वो नीचे तक टक होगा पेटीकोट में, आपको हाथ से अंदर तक उसको ले जाना पड़ेगा और कमर के दोनों एक कोने से शुरू करना है और दूसरे कोने तक लाकर आपको ख़त्म करना है। ये होता है फर्स्ट टकिंग राउंड जो कि मेन इंपॉर्टेंट होता है। और चारों तरफ से आपको ये देख लेना है कि कपड़ा अच्छे से टक हुआ या नहीं, और उस कोने तक टक करके छोड़ देना, उससे ज़्यादा टक नहीं होता है। आप टक भी कर देंगे ना तो जब आप प्लेट्स बनाएंगे तो वापस खुल जाएगा। और साड़ी को इस तरह से करके ज़रूर देखना है क्योंकि जिसमें बल होते हैं ना, बाद में हमने प्लेट्स बना ली बल नहीं निकाले तो सारी मेहनत पे पानी फिर जाएगा। उसके बाद आपको पल्लू डिसाइड करना है। इस साड़ी का मैंने क्या ब्लाउज़ नहीं निकाला, मैं सोची इतनी अच्छी साड़ी है क्यों ख़राब करूँ, तो इस वजह से इसमें प्लेट्स भी ज़्यादा हैं और मुझे पल्लू भी ज़्यादा लंबा लेना पड़ रहा है।
अब ध्यान देने वाली बात यह है कि ये साड़ी के ऊपर वाला पार्ट है, नीचे वाला पार्ट नहीं है, जिसे हमें ऐसे थोड़ा तिरछा ले जाकर अपने थंब को पेटीकोट के अंदर और फिंगर को बाहर एकदम ऐसे करके किनारे पर एक सेफ्टी पिन लगानी है। आप छोटी सेफ्टी पिन यूज़ कर सकते हैं। उस अब इसके बाद हम प्लेट्स बनाएंगे, क्योंकि प्लेट्स बनाने के बाद फिर हम हमें थोड़ा पतला भी दिखना है। अब पतला कैसे दिखना है वो राज अब आगे पता चलेगा। तो प्लेट कुछ इस तरह बनती है, एक ऐसे एक ऐसे, मतलब जिगजैग सीढ़ियों की तरह। अब इसमें क्या होता है, जो नीचे वाला कपड़ा होता है साड़ी का, जो नीचे आता है वो ऊपर की तरफ शो होता है आपके शोल्डर पर, जैसे आपको फ्रंट में दिखाई दे रहा है, और जो मेरे अभी हाथ में है वो ऊपर का है। तो होता क्या है इसमें कि आपका दोनों साइड का फेस एक तरफ नहीं होता है, इस वाले का आपको अपने राइट हैंड साइड रखना पड़ेगा क्योंकि हम लेफ़्ट हैंड उल्टे पल्ले की साड़ी पहन रहे हैं। तो भले एक छोटी सी प्लेट क्यों ना बने, आपको छोटी सी प्लेट बनानी है। आप देखिए अब जादू देखिए, आपकी सारी प्लेट्स अपने आप मैनेज हो जाएगी, कुछ इस तरह झटकना। और अब पहले तो हमने वहाँ से स्टार्ट की थी प्लेट्स बनानी, अब यहाँ से इनको दोबारा अरेंज करना शुरू करेंगे। तो कुछ इस तरह से आपकी जितनी बॉर्डर है या आपको जितनी चौड़ाई की प्लेट्स चाहिए आप उतनी ही चौड़ाई के अकॉर्डिंग फैब्रिक लेते जाएं। आपको एक क्रीज मिलती जाएगी, बस आपको कपड़ा उठाना है।
अब आपके प्रेस करने की दिक्कत है तो आपका घुटना आपकी मदद करने के लिए प्रस्तुत है महाराज। अगर आप जैसे सिर पे नहीं ओढ़ रही हैं, गर्ल है, तो आप इनको इस तरह प्रेस कर करके एक सेफ्टी पिन लगा दीजिए, वह वैसे की वैसे ही रहेंगे। अब आपको शोल्डर का डिसाइड करना है तो यहाँ से थोड़ा कपड़ा उठाना पड़ेगा, तभी तो आप इजीली कर पाएंगे इसको मैनेज। अब अपने कंधे पर रखकर देख लीजिए कि आपको कहाँ पर पिन लगानी है, ताकि एक आइडिया हो जाए कि हम वहीं पर प्लेट्स को सही करें। दो दो बार मेहनत करने का क्या फ़ायदा। अब वहाँ नीचे से मैंने छोड़ दी है, अब यहाँ से भी आपको अरेंज करनी पड़ेगी। दो बार तो प्लेट्स को अरेंज करना ही पड़ेगा अगर आप खुद से साड़ी पहन रहे हैं, और अगर कोई और साड़ी पहना रहा है तो वो उसकी टेंशन, वो कुछ भी करे, अपने को क्या, अपने को तो साड़ी से मतलब है। तो आप इस तरह से इन्हें अरेंज करो और उसके बाद अगर नहीं बनती है ना तो एक बीच के कपड़े की छोटी सी प्लेट बना लो, कोई दिक्कत नहीं होगी। फिर से वही सेम प्रोसेस आपको करनी है, अपना घुटना ले जाना है और इनके प्रेस करनी है। और आप सेफ्टी पिन रखा करें जब आप साड़ी पहनते हैं ना, कम से कम पाँच छः सेफ्टी पिन आपके पास होनी चाहिए, कब कहाँ ज़रूरत पड़ जाए पता नहीं। अब आपको नहीं आती है तो आप प्लेट जैसे न जैसे बना ले तो यहाँ एक सेफ्टी पिन लगा दे ताकि आगे की प्रोसेस करते वक्त वो छूटे नहीं, क्योंकि अक्सर मेरे पास भी बिगड़ जाती थी। एक बार तो ऐसा हुआ, मैं शादी के बाद तैयार हो रही थी, एक घंटा लग गया मुझे प्लेट बनाने में, पर वो बनी नहीं। हस्बैंड जी मुझे देखे जाए, मैं उन्हें देखे जाऊँ। फिर फाइनली उन्होंने प्लेट बनाई, जैसे बनी कैसे बनी, उन्होंने पिन लगाई, सिर पे ओढ़ाया और बोला चलो घूंघट निकाल के। <laughs> मैंने कहा ठीक है, पहन तो ली। अब आपका सीधा हाथ आप जितना ऊपर उठा सकते हैं उतना उठाकर पीछे की तरफ ले जाइए और हो सके तो ब्लाउज़ को आगे की तरफ खींच लीजिए, ज़्यादा हाथ पीछे नहीं जाता है। और सेफ्टी पिन आपको सीधी लगानी है वहाँ, आड़ी नहीं। अब अगर आपको लग रहा है कि शोल्डर पर पिन लगाने के बाद आपके कमर वाला पार्ट जहाँ हमने पहले वी शेप में एक सेफ्टी पिन लगाई थी वो लूज़ हो गया है, तो आप उसे खोल कर खींच कर वापस से भी पिन कर सकते हैं। मैं इस पार्ट की बात कर रही हूँ, अगर ये लूज़ हो जाता है, वैसे तो आपने खींच के शोल्डर पर लगाई है पर फिर भी लूज़ हो जाता है तो आप दोबारा से वहाँ सेफ्टी पिन हटाकर इसे टाइट कर लीजिए, वो सबसे सही रहता है। बार बार लूज़ होने से अच्छा एक बार वापस से सही कर लो। अब इतना कपड़ा छोड़िए, फिर इसकी प्लेट बनाने स्टार्ट कीजिए। अब ये कपड़ा ऐसा है, दिख ही रहा है अच्छा है, बाकी इसकी क्वालिटी बहुत ख़राब है। पाँच सौ रुपये की साड़ी है मात्र और कुछ नहीं है लेना देना इसका। देखो जितने की भी है लग तो अच्छी रही है ना, अब पैसे से क्या। अब इस जो सिल्क की होती है उसकी तो ईजिली बन जाती है, पर ये फूली फूली सी रहती है, दिखावटी सिल्क साड़ी है, बाकी कुछ भी नहीं है। तो अब यहाँ पे क्या होता है, प्लेट बनाते बनाते हाथ दुखाता है कि कैसे अपने फिंगर्स को इतनी देर तक ओपन रखें। अब जैसे बन गई, अब इनको ऊपर इक्वल करो। ये तो वैसे ही टाइट फैब्रिक में है, नीचे नहीं खिसकेगी, जैसे कई सॉफ्ट फैब्रिक होता है नीचे खिसक जाता है। तो इक्वल करने के बाद अब आप रूम में अगर चप्पल नहीं पहनती हैं, स्लीपर नहीं पहनती हैं और आपको पता है कि आपको हील्स पहन के जानी है, तो ये गलती आप कभी मत करिएगा कि साड़ी छोटी पहन ले। पहले आप डिसाइड कर लो इतना इतनी ऊंची हो जाएंगी, या कोई ऑब्जेक्ट आप पैरों के नीचे रख लो कि इतनी ऊपर मैं हो जाऊंगी, जैसे कोई तकिया, ताकि आप उतनी लेंथ में साड़ी पहनो। और आपने पहन ली सुंदरता में कि हाँ मैं शीशे के सामने अच्छी लग रही हूँ, रूम के लॉक किया और बाहर आए और सैंडल पहन ली, तो साड़ी का स्कर्ट बन जाएगा।
अब ये इतना फैब्रिक एक्स्ट्रा रह रहा है। अब मैंने लेंथ डिसाइड कर ली है और इसको अब टक कर देना है। देखो, ज़्यादा लेंथ हम ले लेते हैं ना साड़ी की तो हमारी हाइट भी अच्छी दिखाई देती है। यहाँ फिनिशिंग करना मत भूलना। जैसे कई लोगों की हाइट कम होती है तो वो साड़ी को थोड़ी लंबी लंबी पहने, उससे उनकी हाइट बहुत सुंदर दिखाई देती है। और अगर पेटीकोट भी बांधे ना तो थोड़ा नाभि से ऊपर बांधे। आप ऐसा ट्राई ज़रूर करना, जिनकी हाइट कम है वो ज़रूर लंबी दिखाई देंगी। और ऐसा ज़रूरी नहीं कि एक बार साड़ी बांधे बाद हम पेटीकोट नहीं घुमा सकते, हम घुमा सकते हैं। अब बारी आती है सेफ्टी पिन की। सेफ्टी पिन बिल्कुल आपको ऊपर लगानी है, नाड़े पे मत लगा लेना, ठीक है? हल्का सा नीचे फिंगर और थंब की मदद से। थोड़ी सी ध्यान देने वाली बात है। और सेफ्टी पिन लंबी रखना, एक बार बाहर निकाला फिर उसे वापस अंदर डाला और फिर इधर से बाहर आने के बाद आपको लॉक कर देना है। ऐसा करने से किसी को पता भी नहीं चलेगा आपने सेफ्टी पिन लगाई हुई है और आपकी सारी प्लेट्स एक जगह बंद रहेंगी। अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है ना तो आप प्लीज़ अभी लाइक कर दो ना, बाद में आप कहीं भूल जाओ। और प्लेट बनाने के बाद थोड़ा इधर उधर से इसको नीचे कर देना ताकि आपकी कमर की सुंदरता दिखाई दे। और वीडियो पसंद आए तो आप लाइक करते हुए जाना। और अभी है ना मैंने सैंडल और चप्पल कुछ नहीं पहन रखा है, तब जाके ये सा, साड़ी मेरी ऐसी दिखाई दे रही है। सोचो मैंने कुछ पहन लिया, हील्स पहन ली, तो मेरी पीछे से जो थोड़ी सी एड़ी दिख रही है ना वो बहुत ज़्यादा दिखेगी। तो जब भी आप साड़ी पहने तो हील्स ज़रूर पहने।